हेलो दोस्तों, welcome to my channel DG Tech. आज हम देखेंगे plenum box sizing कैसे की जाती है। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि plenum box को साइजिंग करने का पर्पस क्या है, plenum box किस लिए लगाया जाता है। तो हमारा पहला जो बेसिक पर्पस है, to distribute air properly, then balance the air, then reduce sound. ये बेसिक थ्री पर्पस है जिसकी वजह से हम plenum box को लगाते हैं, ठीक है। तो हम इसका आज साइजिंग सीखेंगे कि plenum box का साइजिंग कैसे किया जाता है। तो हमें ये बेसिक फार्मूला पता है, Q is equal to A multiply by V। Q जो होता है हमारा वो होता है flow rate in CFM। Then V जो हमारा होता है वो होता है velocity in FPM। Then A जो हमारा होता है वो होता है area of plenum box in feet square, ठीक है। As per ASHRAE standard required velocity for air handling unit is 800 FPM, जैसा कि आप देख सकते हैं। And for fan coil unit is 500 FPM। तो जब भी हम plenum box sizing करेंगे AHU के लिए तो हमें वेलोसिटी 800 FPM रखनी है। एंड जब भी हम FCU के लिए साइजिंग करेंगे तो हमें 500 FPM velocity रखनी है। तो चलिए एक बेसिक एग्जांपल से हम आज देखते हैं कि plenum box sizing कैसे की जाती है। तो कंसीडर कीजिए हमारे पास एक TR जो है 8 TR का मशीन है, ठीक है। Then as per rule of thumb 1 TR is equal to 400 CFM। जैसा कि हमारे पास 8 TR है तो हम उसको 400 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा 3200 CFM, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। Then next हमें फार्मूला पता है Q is equal to A into V। उस फॉर्मूले को हम जब कन्वर्ट करेंगे तो हमें मिलेगा A is equal to Q upon V। तो A जो है हमें पता करने के लिए Q और V की वैल्यू पता होनी चाहिए। तो Q हमारे पास है 3200 एंड हम इस कैलकुलेशन को एज अ AHU के लिए कंसिडर कर रहे हैं, इसलिए हमने वेलोसिटी 800 कंसिडर की है। तो हमें एरिया पता चल जाएगा 4 फीट स्क्वायर, ठीक है। Then next ये हमारा है plenum box जिसका ये हाइट है एंड ये विड्थ है एंड ये डेप्थ है, ठीक है।
Area of plenum box is equal to W into H. W हमारा है विड्थ एंड एच है हमारा हाइट, ठीक है। देन हम जो एच है ये हमारा फॉल सीलिंग और सीलिंग के बीच में जो भी स्पेस अवेलेबल है, हमारी जो रिक्वायरमेंट है जो हमें दिया जाती है, दी जाती है, उसके हिसाब से हम 1.6 फीट इसको कंसिडर कर रहे हैं। आपके पास जो भी एरिया अवेलेबल है आप उसके हिसाब से एच कंसिडर कर सकते हैं। Then W is equal to A upon H. तो ए हमने पिछली स्लाइड में देखा था कि हमें 4 फीट स्क्वायर मिला था। देन हम एच जो है रखते हैं 1.6 फीट, तो हमें जो है W की वैल्यू पता चल जाएंगी। Width of plenum box is equal to 2.5 feet, ठीक है। देन हम देखते हैं कि अब डेप्थ कैसी पता करनी है। डेप्थ ऑफ PLENUM BOX हमें एच भी पता है, विड्थ भी पता है और इसका ये साइड का एरिया भी पता है। अब हम देखते हैं डेप्थ ऑफ PLENUM BOX कैसे कैलकुलेट की जाती है। तो depth of plenum box is equal to 2.5 multiply by D. अब ये डी क्या होता है? D is equal to diameter of fan blower. ये जो फैन ब्लोअर है ये AHU में जो फैन लगता है हमारा फैन ब्लोअर, उसका डायमीटर होता है। इसका जो डायमीटर है हमें वो मैन्युफैक्चरिंग कैटलॉग से मिलता है। तो एट टी आर के हिसाब से हमें जो डी है वो 12 इंचेस मिला है। देन हम इस 12 को हमारे इस फॉर्मूले में फिल करते हैं तो हमें डी पता चल गया है 30 फीट। हम इसको कन्वर्ट कर लेते हैं फीट में तो हमें मिल जाएगा 2.5 फीट। तो दोस्तों इसी तरह PLENUM BOX की साइजिंग की जाती है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। और इस वीडियो में आपको कोई भी डिफ़िकल्टी है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.